Hello friends, welcome back to my channel Divya baby life. I hope आप सब बहुत अच्छे से हैं और आपकी गर्भ अवस्था बहुत अच्छे से चल रही होगी। प्रेगनेंसी का जैसे ही दूसरी तिमाही शुरू होती है, बॉडी के अंदर बहुत सारे बदलाव आते हैं। उन्हीं सभी बदलाव के आधार पर बहुत सारी महिलाएं अनुमान लगाती हैं गर्भ में पल रही संतान बेटा है या फिर एक बेटी है। देखिए, पहले के टाइम पे स्कैन या अल्ट्रासाउंड नहीं होते थे। जो दाई माँ होती थी या घर के जो बड़े बुजुर्ग नानी दादी या मदर इन लॉ, वो यही सब देखकर अनुमान लगाती थी। क्या खाना खाने का तरीका, उठने बैठने का तरीका, पैरों को चाल चलन को देखकर बहुत सारी ऐसी सिम्टम्स होते हैं जिन्हें देखकर पहले के घर के बड़े बुजुर्ग अनुमान लगाते थे। तो आज उन्हीं के बताए हुए कुछ सिम्टम मैं आपके साथ शेयर करूंगी जो कि मेरी प्रेगनेंसी में सेम थे और कई ऐसी सब्सक्राइबर है जिनको फ़िलहाल में ही baby boy हुआ है, उनके साथ भी ये लक्षण मैच हुए हैं। तो ये लक्षण जो आपको दिखेंगे प्रेगनेंसी की दूसरी तिमाही से नजर आना शुरू हो जाएंगे, यानी कि प्रेगनेंसी का चौथा, पांचवा, छठा महीना अगर आपका लगा हुआ है और बॉडी के अंदर ये चीज़ें नज़र आ रही हैं तो इन लक्षणों से आप अनुमान लगा सकते हो कि आप में आपके गर्भ में पल रही संतान बेटा है या फिर एक बेटी है। देखिए, प्रेगनेंसी जर्नी एक ऐसी जर्नी है कि इसमें हर एक महीने आपको नए नए बदलाव बॉडी के अंदर देखने को मिलते हैं, क्योंकि बॉडी के अंदर बहुत सारे हार्मोनल्स चेंजिंग होते हैं, जिस करके आपको अपनी बॉडी के अंदर कभी मूड स्विंग ज़्यादा लगता है, कभी सर दर्द होता है, कभी थकावट फील होती है, कभी नींद ज़्यादा आती है, कभी नींद कम आती है, कभी कब्ज हो जाती है, कभी बहुत ज़्यादा पेट फूल जाता है। तो अलग अलग चीज़ें नज़र आती हैं। अब सबके केस में ऐसा हो ये ज़रूरी नहीं है। हर एक महिला की प्रेगनेंसी एक दूसरी महिला से अलग होती है, ठीक है। तो मैं ये वीडियो आपके साथ इसलिए शेयर कर रही हूँ क्योंकि आप सबके बहुत सारे कमेंट आते हैं कि मैम अपना पाँचवें महीने का बताओ कि क्या क्या आपको होता था, छठे महीने का बताओ। तो मैंने सोचा आपके साथ मैं एक सेपरेट वीडियो शेयर कर दूँ जिसमें तीनों महीने के सिम्टम आपके साथ शेयर करती हूँ। तो देखिए, सबसे पहला जो बदलाव होता है, देखिए बदलाव तो आपको स्टार्टिंग से हल्का हल्का फील होने लग जाता है, लेकिन जब चौथा पाँचवा महीना स्टार्ट होता है तो स्तनों में थोड़ा सा भारीपन, थोड़ा सा कसाव, थोड़ा सा टाइट टाइट या थोड़ा सा हल्का सा आपको भारी भारी लगना शुरू हो जाता है। ये नॉर्मल है, नेचुरल है। प्रेगनेंसी की ये जर्नी में ये होना एकदम नॉर्मल है। अब कई महिलाएं पैनिक होती हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है मैडम। तो देखिए, बच्चे के लिए फीड बनना शुरू हो रहा है, इसलिए ये चीज़ें होती हैं कि आपके स्तन में थोड़ा सा भारीपन, थोड़ा सा कसाव नज़र आएगा। इन चीज़ों को देखकर आपने पैनिक नहीं होना, डरना नहीं है, घबराना नहीं है कि ये क्यों हो रहा है। ये नॉर्मल है, क्योंकि जब डिलीवरी होगी तो बच्चे के लिए फीड तभी बनेगा जब, क्योंकि अभी फीड बनने के सारे जो कहते हैं ना कि शुरुआत है वो बस शुरू हो चुकी है, फीड बनना शुरू हो रहा है और 9वें महीने के बाद बेबी को फीड मिलेगा, इसलिए ये बदलाव नज़र आएगा। तो आपको इसको देखकर डरना नहीं है। अब इसी बदलाव के आधार पर बोला जाता है, अगर राइट स्तन लेफ्ट वाले स्तन से बड़ा लगता है तो आपको लड़का होने के चांसेस होते हैं, वहीं लेफ्ट वाला आपको बड़ा लगता है, राइट वाला छोटा लगता है तो आपको लड़की होने के चांसेस होते हैं। बाकी तो देखिए ये डिपेंड करता है कि आपके ब्रेस्ट में कौन सा पहले से देखिए बड़ा है। देखिए, पहले आप एक बात नोटिस कर लीजिए, प्रेगनेंसी से पहले भी एक जो स्तन होता है दूसरे स्तन से बड़ा होता है, किसी का राइट किसी का लेफ्ट। अब जो पहले से थोड़ा सा बड़ा होगा तो बच्चे के लिए जो फीड बनेगा तो वही बड़ा होगा, चाहे वो लेफ्ट हो या राइट हो, वो मैटर नहीं करता बेटा है या बेटी।
तो मैं साइंटिफिक आधार भी बता रही हूँ कि इसका कोई साइंटिफिक आधार नहीं है, ये सिर्फ बताए हुए सिम्टम है। जिसके साथ मैच हो जाता है वो ट्रस्ट करता है, जिसके साथ मैच नहीं होता वो ट्रस्ट नहीं करता है, ठीक है ना। तो वीडियो को एंजॉय ले लीजिएगा, किसी गलत धारणा से वीडियो को मत देखिएगा, क्योंकि वीडियो बनाने का पर्पज़ आपके मन की क्यूरियोसिटी को कम करना है। सेकंड बदलाव आएगा आपके यूरिन में। देखिए, ऐसा बोला जाता है जब बेबी गर्ल माँ के पेट में होती है तो यूरिन में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपका यूरिन का कलर हल्का सा वाइट आ रहा है तो वाइट आएगा, पीला आ रहा है तो पीला आएगा। लेकिन अगर आपके पेट में baby boy होता है तो माना जाता है यूरिन का कलर चेंज हो जाता है। पहले के कंपैरिजन यूरिन आपको या डार्क येलो आएगा या हल्का सा येलो आएगा, मतलब यूरिन में आपको बदलाव नज़र अगर आता है तो ये एक बेटा होने की निशानी मानी जाती है। थर्ड सिम्टम की बात करते हैं तो आपके पैरों में बहुत ज़्यादा बदलाव आएंगे। ऐसा baby boy के टाइम पे 110% होता है, क्योंकि ये लक्षण मेरे से भी मैच हुआ है, कई मेरे सब्सक्राइबर के साथ भी मैच हुआ है। जिनके पेट में baby boy होता है उनके मोस्टली पैरों के राइट पैर की नस चढ़ती ही चढ़ती है, नहीं चढ़ती नस तो आपके पैरों में दर्द रहता है। अगर पैरों में स्वेलिंग आती है तो लड़की होने के स्कोप 80% होते ही होते हैं कि लड़की होती है। कई केस में ऐसा होता है कि कोई प्रॉब्लम होती है, थायराइड या बीपी करके कई बार स्वेलिंग हो जाती है, ब्लड सर्कुलेट नहीं होता उससे भी स्वेलिंग हो जाती है, या आप सिटिंग जॉब कर रही हैं उससे भी स्वेलिंग हो जाती है क्योंकि ब्लड सर्कुलेट नहीं होता। बट ऐसा कुछ काम नहीं कर रहे हो आप और बट फिर भी पैर आपके बहुत ज़्यादा स्वेलिंग मतलब बहुत ज़्यादा सूज गए हैं, तो ये निशानी बेबी गर्ल की होती है। ऐसा माना जाता है लड़कियों के टाइम पर माँ जो होती है पहले से ज़्यादा वेट गेन कर लेती है, हल्का सा आपको बॉडी में पहले के कंपैरिजन मोटापा नज़र आएगा। वेट गेन तो प्रेगनेंसी में सबका होता है, बट बेबी गर्ल के टाइम पे आपने देखा होगा जिन महिलाओं के साथ ये चीज़ हुई होगी वो शायद समझ सकती हैं कि उनके जो गाल होते हैं वो भी पहले से भारी भारी लगते हैं, वेट पहले से ज़्यादा बढ़ जाता है। बेबी बम्प का वेट नहीं कह रही हूँ, पूरी बॉडी का। कई महिलाएं पूरी प्रेगनेंसी में ना वैसी की वैसी रहती हैं जैसे पूरी प्रेगनेंसी से पहले थी, लेकिन कई महिलाओं के केस में क्या होता है, जैसे कि प्रेगनेंसी उन्होंने कंसीव की वैसे ही उनकी बॉडी में बहुत सारे बदलाव होते हैं कि पूरी बॉडी में फ्लावट आ जाती है, मतलब गाल निकल जाते हैं, हाथ पैर मोटे हो जाते हैं, मतलब आपको खुद को लगेगा कि आप गोलू मोलू हो रहे हो। तो अगर ऐसा कोई साइन नज़र आता है तो ऐसा माना जाता है कि उनको बेबी गर्ल होती है। वहीं जो baby boy के टाइम पर क्या होता है, बॉडी वैसे ही रहती है जैसे प्रेगनेंसी से पहले होती है, खाली आपका बेबी बम का ही आकार बाहर होता है, यानी कि पेट की शेप का ही वेट होगा, बॉडी में वेट गेन या बॉडी में फैट नहीं गेन होगा। ये लक्षण मैंने बहुत सारी महिलाओं के साथ ऑब्जर्व किया है, देखा है और ये बहुत सारे लोगों के साथ सटीक होता है। अब आपके साथ कितना सटीक होगा ये आपको आफ्टर डिलीवरी पता लगेगा, क्योंकि जितना मेरा एक्सपीरियंस है या जितना मेरे सब्सक्राइबर का एक्सपीरियंस है, बहुत सारे कमेंट्स में यही चीज़ आती है कि मैडम मुझे भी बहुत ज़्यादा फैट आ गया था गर्ल के टाइम पे, मुझे भी बहुत ज़्यादा फैट आ गया था। तो कहीं ना कहीं ये बातें सच हुई। और जो पहले की दाई माँ होती थी वो भी यही कहती थी, बेबी गर्ल जब होती है माँ के पेट में तो बेबी गर्ल के टाइम पे माँ बहुत ज़्यादा सुंदर दिखने लग जाती है, स्किन ग्लोइंग हो जाती है, बॉडी पर फैट आ जाता है। और baby boy के टाइम पर फेस में बहुत ज़्यादा पहले से डार्कनेस, यानी कि स्किन बहुत ज़्यादा डल डल रहेगी, सर्दी हो या गर्मी हो, और आपके जो हाथ पैर होंगे जैसे पहले थे प्रेगनेंसी से वैसे ही होंगे, खाली पैरों में दर्द रहेगा। तो अगर ऐसा कोई आपको सिम्टम दिखता है प्रेगनेंसी के 5वें 6ठे महीने में तो ये एक लड़का होने की निशानी होती है। क्योंकि ये जो पैरों का दर्द है ना, जैसे जैसे वेट गेन बढ़ता है, जैसे जैसे आपकी प्रेगनेंसी बढ़ेगी वेट गेन बढ़ेगा, वेट गेन बढ़ेगा तो पैरों में हल्का सा पेन, कैंपस ये रहेगा। तो अगर ऐसी कोई चीज़ नज़र आती है तो ये निशानी आप श्योरली हो सकते हो कि आपको baby boy होगा। बाकी तो देखिए ये एक अनुमान के आधार पर वीडियो है, साइंटिफिक इसका कोई आधार नहीं है, कहीं पर भी ये चीज़ नहीं लिखी कि अगर ऐसा होगा तो पक्का श्योरली लड़का ही होगा, क्योंकि ये सिर्फ पहले की जो दाई माँ बताती थी बातें, मिथ्स हैं, वही आपके साथ शेयर कर रही हूँ। जिनके केस में ये हो जाता है बिल्कुल सटीक वो इस पर ट्रस्ट करता है, जिनके केस में नहीं होता वो ट्रस्ट नहीं करता। तो वीडियो किसी गलत धारणा से मत लीजिएगा। अब बात करते हैं प्रेगनेंसी में जब आपका 7वां 8वां 9वां महीना शुरू होता है तो उस टाइम पे सबसे बड़ा जो बदलाव होता है, आपने देखा होगा बार बार यूरिन आना, कई बार वाइट डिस्चार्ज आना। तो ऐसा माना जाता है प्रेगनेंसी के 7वें 8वें 9वें महीने में अगर महिला को डिस्चार्ज आता है, हल्का हल्का वाइट डिस्चार्ज, तो लड़का होने के चांसेस होते हैं। जिनको डिस्चार्ज नहीं आता उनको लड़की होने के चांसेस होते हैं। तो बट पहले जान लेते हैं वाइट डिस्चार्ज होता क्या है। देखिए वाइट डिस्चार्ज आपके जो बॉडी के अंदर डेड सेल होते हैं ना, वो प्राइवेट पार्ट से बाहर आते हैं, यानी कि जो बच्चा आपके पानी की थैली के अंदर है वो जो बाहर उसके जो भी डेड चीज़ें होती हैं, डेड सेल होते हैं, वो प्राइवेट पार्ट से बाहर निकलता है। तो आपके प्राइवेट पार्ट को क्लीन करके रखता है वाइट डिस्चार्ज। तो हल्का फुल्का वाइट डिस्चार्ज प्रेगनेंसी में आना एक नॉर्मल सिम्टम है, इसे प्रेगनेंसी का ही सिम्टम बोलते हैं। बट जो पहले की दाई माँ होती है इसे जोड़ लेती हैं जेंडर से कि वाइट डिस्चार्ज होगा तो लड़का होगा, अगर नहीं हुआ तो लड़की होगी। मैं आपसे अपना एक्सपीरियंस बताऊँ तो, क्योंकि मैं आपसे देखिए अपना जो सच एक्सपीरियंस है वही बताती हूँ, कोई गलत चीज़ें नहीं शेयर करती। तो मेरे केस में बिल्कुल भी वाइट डिस्चार्ज नहीं हुआ, सिर्फ जब मेरी डिलीवरी होने वाली हुई थी उस टाइम पर वाइट डिस्चार्ज हुआ था और उसके बाद 5 से 6 घंटे में बेबी हो गया। तो ये लक्षण मेरे केस में तो सटीक नहीं बैठा, जिसके केस में बैठा होगा तो वो मुझे, क्योंकि बहुत सारी महिलाओं ने कमेंट किया था मुझे वाइट डिस्चार्ज बहुत होता था, तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर करूं, बट मेरे केस में ये चीज़ नहीं मैच हुई तो मैं इस चीज़ पर ट्रस्ट नहीं करती। बट अगर वाइट डिस्चार्ज बहुत ज़्यादा होता है, पैंटी बार बार गीली हो रही है, उसमें से स्मेल आ रही है, तो सीधा हॉस्पिटल जाओ, फिर रिस्क रहता है। लेकिन हल्का सा वाइट डिस्चार्ज आता है और आपको फिर नॉर्मल रहते हो तो वो एक नॉर्मल प्रेगनेंसी का ही सिम्टम होता है। बाकी लोग इसे लड़का या लड़की से जोड़ते हैं, बट ऐसा नहीं है। बाकी देखिए मेरा चैनल लिंग में भेदभाव नहीं करता, ना ही ये चीज़ मैं सिखाती हूँ। अपनी वीडियोस में मैं आपसे अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ जो कि दोनों प्रेगनेंसी में मेरे साथ सेम थे। तो वीडियो को एंजॉय ले लीजिएगा। मिलती हूँ किसी नए टॉपिक में किसी नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care.